देखो, सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज तो ये कि इस वीडियो में मैं आपसे इस पोएम की समरी वमरी डिस्कस नहीं करने वाला हूं, क्योंकि इससे पहले मैं दो से तीन वीडियोस बना चुका हूं जिसके अंदर मैंने इस पोएम की समरी डिस्कस कर ली है। इस वीडियो में हम लोग इस पोएम को ढंग से एनालाइज करेंगे दोस्तों, एनालिसिस करेंगे, जो आपसे पहले मैंने किसी भी वीडियो में इतना अच्छे से एनालिसिस नहीं किया है। सबसे पहले तो आपको कॉपी और पेन निकाल लेना चाहिए और नोट कर लेना चाहिए कि ये एक mock epic है और मॉक हीरोइक पोएम है। देखो, मैं आगे इस पोएम को mock epic या मॉक हीरोइक बोलूंगा, मैं इसका नाम नहीं लूंगा क्योंकि इसका नाम लेने से मुझे काफी नुकसान है। देखो, ये जो फॉर्म होती है ना mock epic, इसको डेवलप किया गया था सटायर करने के लिए, सटायर्स करने के लिए। और किसने डेवलप किया था? क्लासिक राइटर्स ने। लेकिन सबसे ज्यादा यूज इसका किस एज में किया गया? Pope की नियो क्लासिकल एज के अंदर। दूसरे शब्दों में अंधाधुन यूज हुआ था। अब जो चीजें मैं बताने जा रहा हूं उसको आप नोट करते हुए चलो। सबसे पहले तो इसका फर्स्ट वर्जन जो पब्लिश हुआ था वो 1712 में हुआ था दोस्तों। कब हुआ था? 1712 में। और उस वक्त इसमें दो कैंटोस थे। कितने कैंटोस थे? दो कैंटोस थे। और फाइनल वर्जन जो पब्लिश हुआ था इसका दो साल बाद 1714 में, 1714 में पब्लिश हुआ था। और उस वक्त इसमें कितने कैंटोस थे? पांच कैंटोस थे। कितने कैंटोस थे? पांच कैंटोस। पूछ सकते हैं कि फाइनल वर्जन में इसके कितने कैंटोस थे? पांच कैंटोस थे। ये कैंटोस क्या होता है अब आप ये पूछोगे। देखो, कैंटोस वैसा ही होता है जैसे ड्रामा के अंदर एक्ट्स होते हैं, वैसे ही Pope ने इस वर्क को ढंग से सिस्टमेटिकली लिखने के लिए, सफाई से लिखने के लिए कैंटोस बनाए थे। ये कैंटोस ड्रामा में जैसे एक्ट्स होते हैं ना, वैसे ही इस पूरी पोएम को बांटते हैं। अब आपको एक चीज नोट करते हुए चलनी चाहिए कि ये जो पोएम लिखी गई है, ये लिखी गई है किसी रियल इंसिडेंट को बेस बनाकर। यानी जैसा इस पोएम के अंदर होता है वैसा रियल लाइफ में कहीं पर हुआ था। दो फैमिलीज थी जिनके बीच में एक छोटी सी बात को लेकर के दूरियां बढ़ गई थी। तो Pope ने यह सटायर लिखकर उन पर कमेंट किया है, एक तरीके से उनका मजाक बनाने की कोशिश की है कि इतनी छोटी-छोटी बातों पर आप लड़ रहे हो जिनका कोई मतलब नहीं है, शायद उनकी दूरियां कम करने के लिए। अब देखो, इसको मजाकिया बनाने के लिए सीरियस डायलॉग्स का Pope ने ऐसे यूज किया है जैसे लड़ाई दो फैमिलीज के बीच में नहीं हो रही है, बल्कि ग्रीक्स और ट्रोजन्स के बीच में जो लड़ाई हुई थी ना, great war, same to same वैसे डायलॉग्स का यूज किया है। एक epic की तरह ही लिखने की कोशिश की है। शुरू में म्यूसेस को याद करना, जो मेन कैरेक्टर है उसका अच्छे से डिस्क्रिप्शन देना, और भी बहुत सारे ग्रेट डायलॉग्स बोलना। एक तरीके से ऐसा लगता है कि epic ही शुरू होने वाला है। शुरू में जब आप इसको पढ़ोगे तो आपको सेम टू सेम ऐसा लगेगा जैसे पैराडाइज लॉस्ट के बाद में इंग्लिश लिटरेचर में कोई ग्रेट epic आ गया, लेकिन अंदर जब हम घुसते हैं तो हमें पता चलता है ये तो कुछ और ही है। एक तरह से Pope ने अपने टाइम के एरिस्टोक्रेट्स यानी कि पैसे वाले लोगों पर कमेंट किया है और सोसाइटी पर कमेंट किया है कि बाहर से जो सोसाइटी इतनी खूबसूरत लगती है, अंदर उसके कैसे लोग हैं। इतनी छोटी-छोटी बातों पर लड़ते हैं। जैसे आप कहानी की प्रोटैगनिस्ट देखो बेलिंडा, जो दिखने में इतनी खूबसूरत है और अपनी खूबसूरती को लेकर इतना पागल है कि अपनी कर्ली बालों की लटों के खो जाने पर वो इतना तिलमिला उठी। और बैरन जिसने लट काटी थी वो भी ऐसे जीत का सा, जीत की सी फीलिंग ले रहा है उसकी लट काटने के बाद में दोस्तों। और ये सब आगे चल के और ज्यादा बेवकूफी भरा हो जाता है जब आसपास के लोग आपस में लड़ने लगते हैं एक छोटी सी लॉक को लेकर, एक छोटे से बालों की लटों को लेकर। और आगे हमें पता चलता है कि बैरन जिसने वो लट काटी थी उसके पास वो लट है ही नहीं। और ज्यादा बेवकूफी भरा सीन तब होता है जब पता चलता है कि वो लट ऊपर आसमान में तारा जाकर बन गई। देखो दोस्तों, Pope ने जैसे इस epic को चालू किया ना, हीरोइक कपलेट्स का यूज करके, म्यूज को याद करके, अंडरवर्ल्ड की बातें करके, सुपरनैचुरल एलिमेंट्स को शामिल करके, जैसे बहुत ग्रेट epic चालू होने वाला है। आप देखो बेलिंडा जैसे तैयार होती है, ऐसे लगता है कोई ग्रेट हीरो कोई वॉर के लिए लड़ने जा रहा है। अब आप ये कहोगे कि लिखना था तो कुछ सीरियस ही लिख लेते, epic ही लिख लेते, ऐसा वर्क लिखने के लिए Pope ने इतनी मेहनत क्यों की, और लिख लिया तो कैसे लिख लिया? तो दोस्तों मैं आपको कहूंगा कि आप इस मायने में Pope की इंटेलिजेंस पर सवाल नहीं उठा सकते, क्योंकि Pope काफी लंबे टाइम से ग्रीक और लैटिन वर्क्स को ट्रांसलेट करते हुए आए थे। यहां तक कि उनके वर्क के सारे राइटर्स Pope के ट्रांसलेशंस को पढ़ते थे। जॉन कीट्स को आप और मैं सब पढ़ते हैं। आपको पता है जॉन कीट्स भी उनकी ट्रांसलेशन तो शायद उस एज में Pope से बेटर तो क्लासिकल राइटर्स को किसी ने नहीं पढ़ा था।
करते थे।
उस एज के राइटर्स ही जब Pope की ट्रांसलेशंस को पढ़ रहे हैं तो Pope की एक्सेलेंस पर सवाल कैसे उठाया जा सकता है? अब देखो, सबसे पहली चीज तो ये कि ऐसा लगता है जैसे अलेक्जेंडर Pope अपने कैरेक्टर्स की तुलना या फिर अपने कैरेक्टर्स का कंपैरिजन डायरेक्टली क्लासिकल राइटर्स के कैरेक्टर्स से कर रहे थे। जैसे कि आप देखो, कहानी की शुरुआत में ही आपको बेलिंडा अपने ड्रेसिंग टेबल के पास में ऐसे तैयार होते हुए मिलेगी जैसे कोई ग्रेट वॉर हीरो अपनी लड़ाई के लिए तैयार हो रहा है, और उसके पास में एरियल आकर के उसको ऐसे संकेत दे रही है जैसे बहुत भयानक चीज होने वाली है। और Pope ने बड़ा चालाकी से एंड में क्लैरिसा की स्पीच को ऐड करके यह बताने की कोशिश की है कि ब्यूटी इतना मायने नहीं रखती। क्लैरिसा जो लास्ट में बेलिंडा को बोलती है कि तुम एक बाल की लट के लिए ऐसे रो रही हो, कितनी भी करली और कितनी भी सीधी लटें बना लो, एक दिन सारी ब्राउन हो जाएगी। और जो आसमान में तारा बन गई ना, जो लट जाकर, वो तारा भी एक दिन ब्राउन हो जाएगा। सिर्फ जिंदा रहेगी तो ये कविता जो Pope ने लिखी थी। अब दोस्तों यहां पर देखो, हम इस पोएम में जेंडर इक्वालिटी की थोड़ी बात करते हैं। यहां पर इस पोएम के एंड में क्लैरिसा के मुंह से इतनी समझदारी वाली बातें करवाकर यहां पे Pope ने साबित कर दिया कि जहां पर समाज में एक तरफ बेलिंडा जैसी औरतें होती हैं जो अपनी खूबसूरती को लेकर इतना पागल होती है कि उन्हें अपनी खूबसूरती के अलावा कुछ और दिखता ही नहीं है, और अगर कोई उनकी खूबसूरती पर हमला कर दे तो वो खुद पर हमला मानती है उस चीज को। और दूसरी तरफ क्लैरिसा जैसी औरतें भी होती है जो इतनी समझदारी वाली बातें करती है। अब दोस्तों ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ये उस एज में बात की गई थी जिस एज में औरतों को बेवकूफ समझा जाता था। वहीं पर बैरन जैसे आदमी भी होते हैं जो औरतों की लट काट काट कर, बालों की लट काट काट कर खुद को न जाने क्या समझते हैं। अब दोस्तों इस वीडियो में मैंने जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से इस पोएम को डिस्कस करने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी, हेल्पफुल होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।